Hello friends, welcome to our channel competition well. आज हम इस वीडियो में आपको UGC NET JRF में Commerce सब्जेक्ट की जून 2020 की expected cut off बताएंगे और दिसंबर 2019, जून 2019, दिसंबर 2018, जून 2018 और दिसंबर 2017 में कैटेगरी वाइज क्या-क्या कट ऑफ्स गई थी Commerce की, वो भी हम आज इस वीडियो में आपसे डिस्कस करेंगे। ये जितना भी डाटा दे रखा है ये एक परसेंटेज दे रखा है। तो चलिए सबसे पहले हम अपने मार्क्स के हिसाब से अपनी परसेंटेज निकालना सीखते हैं। मान लीजिए आपका जो एग्ज़ाम है, जो एग्ज़ाम है उस वो पूरे मार्क्स उसके कितने हैं? 300। आपका जो एग्ज़ाम है उसके टोटल मार्क्स कितने हैं? 300। आपको उस एग्ज़ाम में 180 मार्क्स हमको मिले। मान लीजिए जो एग्ज़ाम है वो उसका टोटल मार्क्स 300 है और उसमें हमको 180 मार्क्स मिले, तो 180 अपॉन 300 इंटू 100, इसको कैंसिल कर लेंगे तो कितना आएगा 60। यानी कि हमारे 300 में अगर 180 मार्क्स आए हैं तो हमारी परसेंटेज कितनी है, 60 परसेंटेज है। तो सबसे पहले आप अपनी परसेंटेज, परसेंटेज निकाल लीजिएगा, फिर उसके बाद ये डाटा देखिएगा, क्योंकि ये जितना भी डाटा है ये एक परसेंटेज है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें दिसंबर 2019 की, दिसंबर 2019 में जेआरएफ की अनरिजर्व की कट ऑफ 62.67 गई थी, ईडब्ल्यूएस की 60 गई थी, ओबीसी की 58.67 गई थी, एससी की 56 गई थी, एसटी की 54.67 गई थी। अगर हम ओनली असिस्टेंट प्रोफेसर ओनली की बात करें, यानी कि नेट की बात करें, दिसंबर 2019 में अनरिजर्व्ड की 55.33 गई थी, ईडब्ल्यूएस की 50.67 गई थी, ओबीसी की 50.67 गई थी, एससी की 48 गई थी, एसटी की 47.33 गई थी। अगर हम जून 2019 की बात करें, जेआरएफ की अनरिजर्व की 68 गई थी, ईडब्ल्यूएस की 64.67 गई थी, ओबीसी की 63.33 गई थी, एससी की 60.67 गई थी, एसटी की 57.33 गई थी। अगर हम नेट की बात करें दिसंबर दो हज़ार उन-, सॉरी, जून 2019 में अनरिजर्व्ड की 60 गई थी, ईडब्ल्यूएस की 52 गई थी, ओबीसी की 53.33 गई थी, एससी की 50 गई थी, एसटी की 48 गई थी। अगर हम दिसंबर 2018 की बात करें जेआरएफ की, अनरिजर्व्ड की 62 गई थी, ओबीसी की 58 गई थी, एससी की 54.67 गई थी, एसटी की 54 गई थी। अगर हम दिसंबर 2018 में ओनली नेट की बात करें, अनरिजर्व्ड की 54.67 गई थी, ओबीसी की 49.33 गई थी, एससी की 47.33 गई थी, एसटी की 46 गई थी। अगर हम जून 2018 की बात करें जेआरएफ की, जून 2018 में जेआरएफ की अनरिजर्व्ड की 64 गई थी, ओबीसी की 59.33 गई थी, एससी की 55.33 गई थी, एसटी की 54.67 गई थी। अगर हम ओनली नेट की बात करें जून 2018 में अनरिजर्व्ड की 54.67 गई थी, ओबीसी की 49.33 गई थी, एससी की 46 गई थी, एसटी की 45.33 गई थी। अगर हम दिसंबर 2017 में बात करें जेआरएफ की, अनरिजर्व्ड की 64.57 गई थी, ओबीसी की 58.29 गई थी, एससी की 55.43 गई थी, एसटी की 54.29 गई थी। अगर हम दिसंबर 2017 में ओनली नेट की बात करें, अनरिजर्व्ड की 58.86 गई थी, ओबीसी की 50.86 गई थी, एससी की 49.14 गई थी, एसटी की 49.71 गई थी। अब हम बात करेंगे इन सारी डाटा के अनुसार हमारे Competitionwell के एक्सपर्ट ने जून 2020 की एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताई है जो कि इस प्रकार है। एक्सपर्ट के अनुसार जून 2020 की जेआरएफ की एक्सपेक्टेड कट ऑफ हो सकती है 59 से 64 के बीच में जा सकती है, ईडब्ल्यूएस की 57 से 62 के बीच में जा सकती है, ओबीसी की 55 से 60 के बीच में जा सकती है, एससी की 53 से 58 के बीच में जा सकती है, एसटी की 51 से 56 के बीच में जा सकती है। अगर हम असिस्टेंट प्रोफेसर ओनली यानी कि नेट की बात करें, जून 2020 की एक्सपेक्टेड कट ऑफ अनरिजर्व्ड की 52 से 57 के बीच में जा सकती है, ईडब्ल्यूएस की 47 से 52 के बीच में जा सकती है, ओबीसी की 48 से 53 के बीच में जा सकती है, एससी की 45 से 50 के बीच में जा सकती है, एसटी की 54 से 59 के बीच में जा सकती है। और मैं आपको बता दूं, ये जितना भी डाटा दे रखा है ये हम लोगों ने NTA UGC की ऑफिशियली वेबसाइट और Google से लिया है और इन्हीं डाटा की मदद से हमारे Competitionwell के एक्सपर्ट ने जून 2020 की एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताई है। सो, हमारे चैनल Competitionwell को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। हमारे चैनल Competitionwell के पे कंपटीशन लेवल की सभी तैयारी कराई जाती है और उन कंपटीशन के एक्सपर्ट की एडवाइस भी दी जाती है। हमारे चैनल पर समय समय पर आईआईटी के प्रोफेसर भी अपनी जानकारी दिया करते हैं। तो सो प्लीज़ हमारे चैनल Competitionwell को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.